चम्तकार सर्च टीवी में आपका स्वाक्त है परमिश्र के लोगों आज हम फिर से एक बार चर्च की असलियत प्रोग्राम में एकठे हुए ही और आज मैं आप से जिनको मिलाना चाहता हूँ और आज के जो हमारे स्टूडियो में महमान हैं वो है इंद्रा भैन जी और ये है मया देवी इनकी बड़ी बहु है तो आज सर्च के असलियत में हम आपको ये बताना चाहरी है कि असल में असलियत क्या है हकीकत जो है वो हम लोग आज परगड़ करेंगे इनके जीवन के बारे में तो इंद्रा भैन जी आप कैसे प्रभू में आई क्या था आपको क्या समस्या थी आपको मेरे दुस्टा आत्मा थी शादी से पहले की आप में दुस्टा आत्मा थी तो दुस्टात्मा कब से ती यह थी दस साल की थी मत अब से थी अच्छा तो यह 10 साल की थी दस वर्ष की थी जब तब से दुस्टात्मा थी और फिर उसका एलाज करवाया कुछ उज्ट कराए मेरे में पापाने पहले मुस्मान से तांत्री से तबीतों कट्वाओं तो तो एक वार ठीक होगी फेर जैसे मेरी शादी होई शादी कि समय मेरे खुद केसर बगत थे तो वो उनको पता लगा जैसे मेरे अंदर दुश्टा आतमा है या आदमी है आदमी है जब आपकी शादी हुई थी तो उस समय उसने भी आपके साथ ही फेरे ले लिए है तो ये बहुत बड़ी बात है कर अक्सर ही जो है वो कहते हैं तांतरी कई बार ऐसे कहते हैं जो जिस लड़की में शुरू में हूँ बच्पन में ही दुस्तात्मा जिसको घेर ले तो अगर स्बीक साथ की साथ की साथ में दूसके साथ तो फे तो यह तो निकला मुश्कल है तो पहले भी यह तांतरी के पास जाते रहे और तब यह झाख्या देते सथे लची घेटेले पांचाती लाची और थमीज दे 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 फिर जब आपकी इशादी और भी आपको-धय उन layout रही फैर भी दुस्तातमा थी तो और ट stealth lick तो और फर वह क्या करते थे वह अपना सुचा गाल देखो घ्राइब harm इसके ससुर्जिय वो इस पर जड़ा डाल देते थी घड़ा लगा देते थी असा कहा है तो तो वो जड़ा कर देते थे और थोड़ी देर तो फिर भर शात ईती थी और फिर वो प्र त настоящ पूथा तो ओत तो ये परवार आपका खुशालिन नीटी तब बीजे से मैं दुष्टा अत्माम घेरी रहती जब ज्यादा वो हावी हो जाता मेरे सब्सक्राइब डालते तो यही कहता मैं मैं इसके लेके जाओंगा इसको लेके जाओंगा और मारूंगा यह मार के मेरी शादी हो यह अश्या अश् लेटरिंग की दूनी भी देते थे मेरे को बही वो दुष्टा आत्मा निकल जाए फिर भी यही बोलती बही वो आदमी जो कहता था यह मेरी है मेरी शादी हो यह से मैं इसको लेकर जाओंगा तो आप आप इस बात को समझेगा वो जो दुष्टा आत्मा थी वो क्या करती वो जल भे यह मेरी तो तेरे सादी होगी है कर दो आत्मा बन घा नौा और तीरे को भी आत्मा बना लूँ गा हूं जो ओस दा लगाते थे खंपल हुझ थे-ड बिमारते तक पर आप खेलती रहते थे थे यह तो जब दुस्टाथ में आती थी तो साडी बगर का पता निलगता गोगर का कोई पता नी चलता था और वह मारते थे आप क्या कह रहे थे लेटरिंग की दूनी देते थे लेटरिंग की दूनी देते तो यह तो इस टॉड़ाम निकल जाएगी दूर हो जाएगी देखो यह आपको मैं बताऊं यह चच की असलियत आपको मैं बता रहा हूं कि यह बहुत मुझे यह सुनकर कैसा लग रहा है क्योंकि अक्सर ऐसे बहुत से केस आते हैं मारे पास तो य इसको लेटरिंग की दूनी देते थे के तांके जो दुस्त आत्मा है वो लेटरिंग की दूनी देंगे तो वो बाहर निकल जाएगी तो यह घर के अंदर ही करते थे घर के अंदर ही घर के अंदर ही दूनी की देते थे और मुझे तुमसी भी आती है और मुझे पीड़ा भ वो इसको दूनी देते थे दुष्टात्मा को लेटरिंगी तो वो लेटरिंग के दूनी तो सारत परवार गडर में जो हते थे वह भी में ले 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 तथ अच्छा आपका पते भी साथ भी बैठती थी ननद और वो तो फिर ननद और सब लोगो वो जो लेटेंगे दूनी तो सब कर जाती होगी तो कितनी बुरी बात है यह और फिर आप आपके जो थे मतलब घर किस्तिती क्या थी मतलब अमीरी थी गरीबी थी उस टैम में बहुत ह गरीबी थी आप बहुत गरीब थे जो थी चोटी चीज की लिए भी तरसते थे बहुत ज्यादा गरीब थी शादी के बाद में जब जैसे बच्चे हो गए तो साथ सुसरने नियारा कर दिया तो जाडा तो डालते ही रहाते थी ठीक हो जाटी थी थी अजाती फिर बैस से इ पती मेरा दारू पीने लग या कब यह तो ठीक तो होती नहीं इसके अधर दुष्टात्माएं तो आपके पती नहीं नहीं करते हैं आने वाल बारे में अभी मैं बात करूंगा आप लोगों से तो अब तो अच्छा तो उस समीं फिर आप आप भी काम करते थे कोई हां मैं आप भी स्थेत में किसी के कोदे निकालनी है कोदे निकालने चले मैं दूरी करते थी आप क्यों मैं दूरी करते थी तो आपको खर्चा तो मेरे को भी चाहिए था वो तो घर कर राशनी राशन लेकर आते थे मच्छे के लिए वी चाहिए था अख jean-खlect, उत्फे से बतारी है कि यह मईजदूरी करते थे जिसे से अपने गठते थे मईजदूरी करते थे और फिर आप क्लस्व, और आपके कपड़े और भी कपड़े रहे, चोधरीयों के जैसे मेरे पती ड्राइवरी करते थे तो उस टैम में सिर्फ 10,000 रुपे साल की तन्खा लेते थे साल की तन्खा एक साल की एक वर्ष की तन्खा दस जार दस जार तन्खा थी ठीक है आप जो कपड़े पैंते थे वो आपको आप जैसे बता रहे थे कुछ करकोन बच्चों को कपड़े भी हती तो उनके जो कप्ड़े उते थे ते पराने अ कप्ड़े जो यह यह पैंते थे ऐससे नहिए अब क्या है मूंध Vall jerky अब भाद में बताता हूं और फिर उनके बच्छों के कपड़े जो थे उनको काठ शांट करके जैन से करके थोड़ी सेट करके उसको अपने बच्चों को पहनाते थी तो अपने बच्चों को पहनाते थी इतनी ज्यादा गरीबी थी और खाने पीने के लिए खाने पीने के बहुत तंगी थी इस घर में और एक तरफ तो वो दुस्तात्मा परिशान करती थी और एक तरफ गरीबी करता है और मैं कहता हूँ अलग कर दिया अपना करो खाओ अपना करो और खाओ कोई आपके ऊपर कोई केस भी मैंने सुना था केस हो गया था कतल का केस हो गया था किसी ने दोखे से बला लिए तो थोड़े दिन जेल में भी जाना पड़ा तो आप देखिये यह कितनी दर्द की बात है कतल का केस भी इनके उपर हो गया था दोखे के साथ हो गया था और मतलो इनके साथ दोखा हुआ था इनके साथ दोखा हुआ था मतलो ऐसे इनके उपर जूटा ही केस बना दिया था कतल का केस बना दिया था और उसके लिए इनको जेल में भी जाना पड़ा लेकिन आपने मैं सुन रहा था आपने आपको कैसे पाता चला यो से पता चला ली मालम धार लेकर ये डेडियो परोग्रम सुनते थे और आप क्योंके राजस्तान है ये तो यह यह बड़ा माथियम है राजस्तामी और ने ड्राइ और यह तो कैसे हैं तब फिर आप चर्च में आए तो आपकी जो दुस्ट आत्मा थी और जो भी शेतान के बंदन स्थावे वो पहले देनी सब कुछ निकल गया तो पहले ही दिन पर्भु येश्व मसी ने इने चंगा कर दिया पहले ही दिन पहले ही दिन मैंने पराध्ण की जाए कोई और मेरा बेटा जो और था उस टैम में जानती नहीं थी तो चर्च में जैसे हम लोग अराधना कर रहे थे उसी दिन पहले दिन पहले ही दिन इसमें से दुस्ट आत्मा निकल गया और फिर आपने बप्तिस्मा लिया हां दूसरे सं बप्तिस्मा ले ले सकते तो आपने दूसरे अतवार में ही बप्तिस्मा लिया और फिर मतलब पपपों की शमा के लिए किया अपने थे तो आपके और आंखों के आंस हुप्रभूने पोछ दिया है आपको दिया है अराम औरर Assistant कि आक और दिया है और तो पुतर अत्मा reps अब आया पोईतरात्मा पावितरात्मा बतिसमा लिया उसके तीसरे संडे जब आई तो टेंपू मा रही थे आते आते मेरो अन्यवाश्या ऐसा लगा जैसे कुछ मेरे मैं कुछ बोल रही हूं मेरे को पता नहीं पर मैंने जैसे गाउं की राजी की लड़कियों से पूछा मै अच्छा तो जब टेंपू में आ रहे थे तो अन्यवाश्या बापिस जाते जाते मेरे मूं में से कुछ बोलने लगी मैं निकलने लगा तो देखो यह कितनी बड़ी बात है और जब यह जा रहे थे बबतिसमा लेने के बाद जब आपने घर जा रहे थे तेंपू पे जा अच्छा रहे थे तो उस टेंपू पर क्या हो रहा था आपको मुझे कुछ निकर रहा था तो इनके मुझे कुछ निकर रहा था जाने कि अन्यवाश्या निकर रही थी तब इसने किसी और कलीशिया की चच्च के अपने जो लोग है उनसे पूछा भी यह क्या है तो उन्हो तो तीसरे आतवार को आपने बत्रसमा लिया और तीसरे आतवार को आपने अन्या बाश्या से पूरे भर गए और फिर पोईतरात्मा से भर गया तो परमिश्वर ने इन्हें दुस्तरात्मा से निकाला और परमिश्वर ने इनके जीवने में काम किया और परमिश्वर ने उस के घर के हलाट कैसे हैं सब सब बोगाने करें ऑर islands बहुत सब सबाद के Хρό कर दो है अपना अपनी गाड़ी है आपके खुद की कारी है और पहले मकान तो आपका तो बुरा हाल था अबंओ था Nee लेकिन आप तो बड़ा मकान है परमेशा ने बड़ा मकान दिया है अब तो और किसी चीज़ के कमी नहीं है और बहुत अच्छा तो जब आप रभू में आए तो लोग आपको कहते थे भी आप क्यों चर्च में जाते हो जाते हैं लोग बहुत बहुत इतराज करें मेरे पापों की शमा के लिए आपने बानी नहीं दुपकी लगाई थी हैं तो आपने धर्म नी बदला जी ओके, तो सच में चर्च में धर्मनी बदला जाता है, और पाप्तों की शमा के लिए अपने एक बबतिस्मा लेते हैं, दिप्ति लिगाते हैं, और फिर परभी शुम्सी को अपना उधार करता ग्रेंड करते हैं, और परभी शुम्सी ने आपके जीवन में काम किया, और आ लोग आपसे तो यह भी कहते थे कि आपके बच्चो के रिष्पते निय होंगे और लोग आप से यह बहु अगया कारी है, परमिशर में चलने वाली बहु है, बहु ही बात कर लेते हैं, यह अंकी बहु है, और इसका नाम है मैया, देवी, माया, माया रानी, माया देवी, माया देवी वसी कहते हैं, माया देवी, ठीक है, तो ये एक मैं आपको बड़ी बात बता रहा हूँ, इसके जीवन में जो बात हुए, आप आप बताओ, आपको मुझे से मैं सुनना चाहता हूँ, जब इसके ये आवाज बंदो गी थ यह पहले तो इसको बहुँ थी गठी अभाव बहुत बहुत इसका गठी अभाव था जैसे हम शादी करके लेकि आये ना तो हमारे को नहीं बताया गया भी इसके बाव हैं थोड़ से दिन थोड़ से दिन हुए कभी कहती मेरा हाथ दर्द हुए तो परेशॉट में एक बात कर और प्रभी येश्व मसी ने इसे चंगाई दी, किसे ने चंगा किया आपको, प्रभी येश्व मसी ने आपको चंगा किया, के पास्तर जी ने, प्रभी येश्व मसी ने चंगा किया, जब चच्चमी लेकिया, हाँ वो बताओ, इसकी आवाज बंद होगी तो, यह बास किया, जब मैंने इसको देखा के तो इसको चक्कर आ रहे थे उल्टी आने लगी उल्टी आते आते जब मैं प्रात्रा करने लगी तो इसकी आवाज बंद होगी तो यह इसकी इनकी बहु की जो आज साथ लेकर रहे हैं इनकी आवाज बंद होगी थी बंद होगी और यह मतलब भी हो तो ऐसे लग रहा था इने जैसे वह मरगी है और यह ऐसे ब्योशी इसको गी और अवाज बांद होगी निया और फिर आप टेंपू में लेकर एंदर चार ज़नों ने इसको उस जीप में जैसे मरी को डालते आप ऐसे डाल के लेकि आई इसको और जाई में बलेटके ठंड भी और अरजाई में इसको लिया और चार लोगों ने उठा कर जीप में डाला जैसे लाश को डालते लाश को लेकि आए ऐसे तो ऐसे इचार कर और फिर मुझे याद है आप चर्च में जब लेकर आए ते से रात के समय रात की बात है ग्यारा अव साड़े दस का टायम था जैस इसको फिर जब इसके लिए प्राथना की गई तो इसको फिर खोश तो आया लेकिन अवाज नहीं थी इसकी अवाज बंदो गी आपको मुझे वाज निकल रही थी जब हम लोग कहते थे तो बोल जा कुछ कर जगर के लोग करती तो आवाज नहीं निकल थी तो सुनाई दे तो उस समय मेरे बेटे ने पराथना की और जैसे मेरे बेटे ने पराथना की फिर आपकी वाज जो है रात की बात है रात को मेरे खाल में पहुने दो बज़े के आसपास होगा वह समय दो बज़ें के सामें था और फिर इसकी वाज यो थी वो वाज आई इसकी वाज आगी और प्रभू ने इसे चंगा किया परमेश का धनेवाद करते हैं और एक और बात आपके जीमन में मुझे बता रहे थे कि आप इसके बच्चे को शादी के कुछ महिने हुए तो जैसे भी कहते हैं बहु के बच्चा होने वाला मैं भी यही सोची थी मैं चलो होने वाला बच्चा चलो परमेशन आशिष दी आशिष दी ऐसे करते करते डाई मीने हो गए तो डाई मीने बाद इसके थोड़ थोड़ दर्द होने लगा तो हमने सोचा भी अल्टरसौन कराए तो उसके अंदर पानी की गार थी बहुत इतनी बड़ी गार थी तो आप तो यह सोच रहे थे कि अपि बंटित आप करें है यह लेकिन जब अल्टरसौन करें उस में पता चला भी एक तो पानी की आपानी की कानल दो पत्रिय positives इसके फिर अल्ट्रसौन कराई ज़र्चान कशा है हो अर दो पत्रियां और पानी की गांठ है और फिर प्रात्न कुरही आपनी ऑपने रहा द् प्राथन भी हम लोगों ने लखवादी उनकी क्योंकि हमारे स्टाव के लोग जो प्राथन करते हैं उनके लिए और फिर जब इसके लिए प्राथना की गी तो वह जो पाणी की गांट थी वह खत्म होगी और जो पत्रियां थी वह भी निकल गी फिर दो तीन मिने बाद हमने जब आल्टरसन करा के देखा तो उसमें कुछ भी नहीं था एक दम सई दो तीन मिने बाद जब आल्टरसन कराया तो उसमें कुछ नहीं था ना तो गांट ना दोन पत्रियां पर बिश्व मसी ने बाहर नकाल दी और गांट भी पर बिश्व मसी ने निकाल दी बाहर नकाल बड़े- случ 1 वारी ने को डॉक्तर किते थे किरेंशर की वुमारी बन जाएगी और लेकिन आप धिर आपने आप सब्सक्राहिए इस प्रोग्राम यह प्रोग्राम का नाम है चर्च की असलियत यहां पार अगर किसी पास्टर ने गडबड की तो वो भी हम बता देते हैं तो यह चर्च में लेकर आए और मुझे याद है इन्होंने अल्टरसोंड दिखाया और उसमें एक पानी की गांट थी और दो पत्रियां भी थी और प् प्राथना की हमारा कांट से प्राथना करना है और प्रभु येश्व मसी ने चंगा कर दिया और अब परमेशनी ने बड़ी आशिश दी है और यह मां बनने वाली हैं चार मीने होगे तो यह मां बनने वाली हैं प्रभु येश्व मसी का बहुत बहुत धनेवाद करते हैं इस बड़ी बातों के लिए, ये है चच की इसलियत, कुछ कहते थे मुसलमान बन गे, कुछ कहते थे असाई बन गे, सब रिस्तेदारों ने छोड़ा, गाओंवाल इनके घर में आना बंद कर दिया, इनका खाना पीना, इनके हाथ का खाना पीना, इनके घर का खाना पीना कि क्या किया प्रभी येश्य मसी ने ने के जीवन को बदल कर रख दिया इसलिए प्रभी येश्य मसी का बहुत धन्यवार सो मिलते हैं फिर किसी एक और असलियत के साथ मुल्सर थे हले पुरे येश्य मसीन का बदल कि ये Num recovering मुली का असलिए ये ज की साथ बहुंदर है इसलिए येल्य मसी इसी जशाइ़ फिल्लेपण कि तो आडे हैं मिल Ск Ale